दोस्तों आज हम आया हैं पंजाबी डाबर रेस्टोरेंट ये रेस्टोरेंट जो है अल्क हुएर में ये आप हॉलिडे होटेल देख रहे हैं और ये इबिस होटल देख रहे हैं इसके बिलकुल 25 कदम की दूरी पर ये होट बाजू में है पंजाबी डाबा आएए देखते हैं कैसा है ये रेस्टोरेंट पंजाबी डाबा जो ही अल्क हुएर में है और ये इक पंजाबी स्टाइल का वेज रेस्टोरेंट डाबा है हमने सुचा आज यहां के खाना खाया जाए लेट सी हाव इड़ गोस हमने मगाया है एक यहां की पंजाबी डाबा स्पेशल थाली जो की 1.7 रियल की है और एक फस्ट कॉंबो थाली जो की 800 बैजा की है हम भी बहुत ही एक्साइटेड है यहां का खाना खाने के लिए रेस्टोरेंट देखने में अच्छा रहा है जेंट्री अच्छी आ रही है उम्मीद करते हैं खाना भी अच्छा ही होगा एंबियन्स भी यहां काफी अच्छा लग रहा है वाना भी अच्छा है और एक खास बात यहीं किच्छन बिलकुल बाजू में है लेट्स सी दोस्तों खाना आने के बाद पता लेगा कैसा लेपन है इस लूद्स को खाना हमारा आ चुका है मैने मगाइ थी उन कॉंबो थाली और एक स्पेशल पंजाबी ढबा थाली यह स्पेशल पंजाबा थाली ढबा थाली जो के बाद हम बताएंगे दोस्तो रेस्टोरेंट से हम बाहर आचुके हैं अब खाने का फीडबेक देने का टाइम है खाना हमने मगाया था एक कॉमबो फस्ट कॉमबो थाली और एक इस्पेशल पंजाबी डाबा थाली अब बात करें उसमें जो वैसे तो खाना मतलब पेस्ट उसका अगर बात करें तो काफी साधरन टेस्ट था मतलब बहुत वाओ भी नहीं कहूंगा बहुत खराब बीन लेकि खाने के लिए अच्छा था मतलब घर जैसा खाना रखेगा और दूसरी बात यह है कि हमने थाली मगाई थी बट थाली ये एक लिमिटेट थाली थी आम तोर पे थाली कहीं भी या मसकट में चले जाईए तो अनलिमिटेट थाली होती है पर जैसे 1.7 रियाल की थाली भी थी वो भी अनलिमिटेट नहीं थी बड़ी लिमिटेट थाली थी उसमें 3 रोटियां थोड़े से चावल एक पनीर की सबजी बैंगन का भरता थोड़ा सा दही बस ये सब चीजें थी और जो फस्ट कॉम्बो थाली थी उस फस्ट कॉम्बो थाली के अंदर चावल दाल और रोटी तो एक बार खाने के लिए अच्छा है काफी मतलब खाना ठीक ठाकता इतना कहूंगा तो ये मेरा फीड़बेक है रेस्टोरेंट के लिए तो अब हमें आप विदा दीजिए हम चलते हैं नेक्स्ट टाइम आएंगे और बहतरी किसी रेस्टोरेंट के विजिट की औ और खाने की वीडियो लेके तो आपको हम बस आपसे विदा लेते हैं हम आज थर्जडे है तो यहां थोड़ा नाइट आउट के लिए निकले हुए हैं तो खाना खाके अब बस बाहर घूम रहे हैं तो दोस्तों कैसा लगा ये रेस्टोरेंट का वीडियो गुडबाई फर now see you in the next video thank you very much